हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Krishi Kranti के इस YouTube चैनल पे। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ICAR UG का Admit Card कैसे आपको डाउनलोड करना है और डाउनलोड करने के बाद क्या-क्या आपको उसमें फिल करना है, कौन-कौन सी बातें आपको ध्यान में रखना है और एग्जामिनेशन सेंटर में क्या-क्या लेके जाना है। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। सबसे पहले यहाँ पे डाउनलोड करने के लिए गूगल पे आ जाना है, ICAR NTA search करना है, I C R N T A dot nic dot in इस वेबसाइट पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा, उसको स्क्रॉल कर लेंगे। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे Download Admit Card वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आपको यहाँ पे दिख जाएगा। अब यहाँ पे आपका जो एप्लीकेशन नंबर है और डेट ऑफ बर्थ है उसको सही फॉर्मेट में एंटर करना है। जैसे यहाँ पे मैं कर रहा हूँ उसी फॉर्मेट में आपको कर देना है। डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे आपको इस फॉर्मेट में एंटर करना है। पहले आपको ईयर, फिर मंथ, फिर डेट, ऐसे करके, ठीक है। कुछ ऐसा आपका इंटरफेस दिखेगा Admit Card का। यहाँ पे आपका नाम, कैटेगरी, उसके बाद जेंडर, उसके अलावा आपका application number, father's name, date of birth, ये सारी चीज़ें डिस्प्ले होंगी। यहाँ पे आपने जो फोटो लगाई है वो डिस्प्ले होगा, सिग्नेचर आपका डिस्प्ले होगा, कौन सा सब्जेक्ट यहाँ पे आप अटेम्प्ट कर रहे हैं वो डिस्प्ले किया जाएगा, डेट ऑफ एग्जामिनेशन, कितने टाइम आपको रिपोर्टिंग करना है सेंटर पे वो, और आपका एग्जामिनेशन का टाइम क्या है, ये सारी चीज़ें आपका डिस्प्ले होगा। इसके अलावा आपका जो वेन्यू ऑफ टेस्ट है, कहाँ पे आपका एग्जामिनेशन सेंटर है, वो भी यहाँ पे डिस्प्ले किया जाएगा। डिक्लेरेशन पे क्या लिखना है, यहाँ पे आपको सबसे पहले अपना नाम लिख देना है, आई आपका जो नाम है, रेसिडेंट जहाँ पे आप रहते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे अगर आपको इनमें से कोई भी सिम्टम है, फीवर है, कफ है, तो उस पर टिक करना है, अदरवाइज इसको एज it is छोड़ देना। यहाँ पे बी नंबर पे बात करें तो इसको नो कर देना है, सी नंबर पे बात करें तो इसको यस कर देना है, और डी नंबर पे बात करें तो इसको भी नो कर देना है अगर आपने कहीं पे भी ट्रैवलिंग नहीं करी है। जैसा मैंने किया है एज it is कर देना है, इसका कोई भी एक्स्ट्रा रोल नहीं है। यहाँ पे आपको अपने पेरेंट्स का सिग्नेचर करवाना है, कैंडिडेट्स पेरेंट्स सिग्नेचर, यहाँ पे आपके माता या पिता का सिग्नेचर आप करवा सकते हैं। इसके बाद कैंडिडेट लेफ्ट थंब इम्प्रेशन, ये आपका एग्जामिनेशन में पहुँचने से पहले आपको लगा लेना है, ठीक है। Candidate photo same as uploaded on application form before reaching the centre, तो यहाँ पे आपको अपना फ़ोटो लगाना है जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म में फिल किया है सेंटर में पहुँचने के पहले। फ़ोटो आपका, आपका थंब इंप्रेशन और आपके पेरेंट्स के सिग्नेचर आपको एग्जामिनेशन के पहले वहाँ पे करवा के ले जाना है, ठीक है। तो फ़ोटो लगा लेना है, थंब लगा लेना है और पेरेंट्स का सिग्नेचर करवा लेना है। आपका सिग्नेचर कब होगा, आपको पहले से सिग्नेचर नहीं करना है, जब एग्जामिनेशन में आप देने बैठोगे आपका बायोमेट्रिक किया जाएगा स्टार्टिंग में ही, तो वहाँ पे आपको रिक्वेस्ट किया जाएगा सिग्नेचर करने के लिए, तो उसी टाइम इनविजिलेटर के सामने ही आपको यहाँ पे सिग्नेचर करना है, पहले से यहाँ पे सिग्नेचर नहीं करना है, ठीक है। तो इस प्लेस में मैं क्रॉस लगा देता हूँ कि यहाँ पे आपको पहले से कुछ करके नहीं ले जाना है। कौन-कौन सी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है, आपका फ़ोटो, आपका थंब इंप्रेशन और आपके पेरेंट्स के सिग्नेचर, ये तीनों चीज़ें पहले से करवा के ले जानी है। एग्जामिनेशन के लिए कंपलसरी चीज़ें कौन-कौन सी है वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले ये आपका जो Admit Card है इसको फिल करके आपको ले जाना है। सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज़ है आपका ओरिजिनल आईडी प्रूफ, चाहे आपका आधार कार्ड हो, पैन कार्ड हो, आपके ट्वेल्थ की मार्कशीट भी एक डॉक्यूमेंट आपको ओरिजिनल आईडी प्रूफ की तरह लेके जाना है। इसके अलावा आपके पास आपका जो एडिशनल पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो है वो लेके जाना है, कम से कम दो या तीन लेके जाएं जिससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओरिजिनल आईडी प्रूफ, फ़ोटो और Admit Card, ये तीन चीज़ें आपको कंपलसरी लेके जाना है। इसके अलावा बॉल पॉइंट पेन बहुत सारे सेंटर में अगर नहीं मिलता है तो वो आप ले जा सकते हैं। सैनिटाइज़र, वाटर बॉटल या फिर आपका मास्क और ग्लव्स अगर आप ले जाना चाहते हैं तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज़ कोई भी नीड इसकी नहीं है। अभी हमने देखा Admit Card से रिलेटेड इंपॉर्टेंट जानकारी जो आपको पता होनी चाहिए। इसके अलावा कोई भी आपके मन में कन्फ्यूजन या डाउट है तो कमेंट ज़रूर करें। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों तक इस वीडियो को शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर ले ऐसे ही नए वीडियोस के लिए। मिलता हूँ मैं आपको किसी नए वीडियो में नए अपडेट के साथ। तब तक स्वस्थ रहें, मस्त रहें, देखते रहें Krishi Kranti YouTube चैनल सचित आनंद के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।